Hello my dear students, welcome to science and fun. कैसे हो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों? चलो तो क्लास 10th हो चुका है आप लोगों का और अब डिसाइड करना है कि कौन सा स्ट्रीम चूज कर सकते हैं। मेरे क्यू एंड ए वाले सेशन में बहुत सारे बच्चों ने पूछा कि मैम बायोलॉजी में मेडिकल के अलावा क्या-क्या फील्ड ऑप्शंस है जिसको, जिसको हम, जिसमें हमें इंटरेस्ट आए या जिसे हम ऑप्ट कर सके और एक अच्छा करियर बना सके। बहुत सारे अनगिनत डीएम्स आ रहे थे, अनगिनत, अ, कमेंट्स आ रहे थे चैनल पर एंड अब इसी को लेकर मैं आज ये सेशन लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए, ताकि मैं आपको बता सकूँ कि biology is not just about medical and MBBS and being a doctor. अगर आपको डॉक्टर नहीं भी बनना है तो भी बहुत सारे फील्ड ऑप्शंस हैं जो आप चूज कर सकते हो जिसमें आपको इंटरेस्ट भी आएगा and it is a mind blowing career option. तो चलो बायोलॉजी के कुछ फ्यूचर स्कोप्स हम लोग फटाफट से डिस्कस कर लेते हैं। अब क्यों आप लोगों को 10th के बाद बायोलॉजी चूज करनी चाहिए, कुछ इसके मैं आपको पर्क्स बता दूं। सबसे पहले तो उन बच्चों के लिए जिनको डॉक्टर बनना है, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम मेडिकल के बारे में थोड़ी बात कर लेते हैं। जिनको डॉक्टर बनना है, जरूरी नहीं है कि वो सिर्फ और सिर्फ एमबीबीएस कोर्स करने के बाद ही डॉक्टर बन सकते हैं। वो नीट का एग्जाम देकर बहुत सारे कोर्सेज के ऑप्शंस में से किसी एक ऑप्शन को चूज करके डॉक्टर बन सकते हैं। There are many options other than MBBS, जैसे कि बीडीएस यानी कि जिन्हें डेंटिस्ट बनना है, या फिर, अ, यूनानी, आयुर्वेदा, ओके, होम्योपैथी, इन सब के डॉक्टर्स आप बन सकते हो। फिजियोथेरेपिस्ट आप बन सकते हो, फिर भी आप डॉक्टर ही कहलाओगे। वेटनरी साइंसेस से आप कोर्स कर सकते हो, फिर भी आप जानवरों के डॉक्टर ही कहलाओगे। एंड मैं एक मिथ एंड मिसकंसेप्शन थोड़ा सा दूर कर दूं, अ, जो लोग भी, अ, वेटनरी साइंसेस ऑप्ट करते हैं ना, यानी कि जो लोग जानवरों के डॉक्टर बनते हैं, उनके, उनके, अ, करियर में ना ज़्यादा ऑप्शंस उनको देखते हैं, यानी कि सक्सेस रेट उनका ज़्यादा होता है। तो किसी से का भी अगर सुनो कि वो वेटनरी डॉक्टर है तो ऐसा मजाक उड़ाने वाली कोई बात नहीं है, क्योंकि पेट्स सबके पास होते हैं। आजकल तो हर एक घर में पेट्स हैं एंड बहुत ज़्यादा एनिमल लवर होने का ट्रेंड भी चल रहा है इन इंटरनेट पर, तो उसके वजह से भी पेट्स बहुत ज़्यादा लोग रख रहे हैं। और अगर आपको एक सक्सेसफुल डॉक्टर बनना ही है, then why not being a doctor of cute pets and you know cute animals. So मेडिकल का फील्ड तो हमेशा आप लोगों के लिए खुला हुआ है ही अगर आप बायोलॉजी ऑप्ट करते हो तो। इसके अलावा आपके पास फार्मेसी का भी ऑप्शन है, आप फार्मेसी वाले फील्ड में भी जा सकते हो। इसमें आपको पढ़ाई करनी होती है बहुत सारे मेडिसिन्स के बारे में, जो ताकि आप फार्मासिस्ट बन सको। डॉक्टर के बाद आ, मैं एक तरह से मान सकती हूँ कि बहुत ज़्यादा हाई वैल्यू जो जॉब होती है डॉक्टर के बाद वो फार्मासिस्ट की जॉब होती है, बिकॉज डॉक्टर का लिखा हुआ प्रिस्क्रिप्शन तो आप नहीं पढ़ सकते, पर एक फार्मासिस्ट ज़रूर पढ़ सकता है और फिर वो उसे पढ़ के आपको सही मेडिसिन दे सकता है ताकि आप ठीक हो जाओ। एंड uh, उसके अलावा फार्मेसी एक अच्छा you know high paying job है। बहुत बड़ी बड़ी ऐसी you know medicine industry है जिसमें फार्मासिस्ट के कई सारी वैकेंसीज हर साल निकलते हैं। उसके बाद आ जाता है नर्सिंग। आप बीएससी नर्सिंग कर सकते हो। डॉक्टर्स और फार्मासिस्ट के बाद अगर किसी की बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट की जाती है लेकिन थोड़ा सा अंडर वैल्यू कर दिया जाता है, थोड़ा सा अंडर एस्टिमेट कर दिया जाता है, तो वो होते हैं नर्सिंग वाले लोग। लेकिन मैं आपको बता दूं कि नर्सिंग का job is also very respectful job और इससे भी आप अपना करियर बूस्ट कर सकते हो। बहुत सारे हॉस्पिटल्स, बहुत सारे क्लिनिक्स, बहुत सारे मेडिकल इंस्टीट्यूशंस में कभी-कभी ऐसा भी होता है कि अगर कोई इमरजेंसी केस आ गई है और उस टाइम पर डॉक्टर अवेलेबल नहीं है तो थोड़ी देर के लिए उस पेशेंट को संभालने के लिए नर्सेज हमेशा तैनात रहते हैं एंड उनकी मतलब उनका जो रोल होता है वो डॉक्टर के बाद आता है। तो it is a very respectful job. अगर आपको इंटरेस्ट आए तो आप नर्सिंग कर सकते हो। कभी-कभी ऐसा होता है कुछ मार्क्स से नीट का एग्ज़ाम जो है वो नहीं क्लियर uh, हो पाया for MBBS and other courses, लेकिन नर्सिंग के लिए आप you know eligible होते हो और सारी क्राइटेरियाज फुलफिल हो जाती है। एंड मोस्टली मैंने देखा है कि uh, जितने भी फीमेल स्टूडेंट्स हैं वो नर्सिंग की तरफ आजकल थोड़ा ज़्यादा इंक्लाइन है for many reasons. In fact मेरे ही बैच में मेरी एक फ्रेंड है जो जिसने बीएससी नर्सिंग की एंड then एमएससी भी उसी में किया और अब वो एक बहुत अच्छे रेप्यूटेड हॉस्पिटल में पोस्टेड है and she is doing great. तो nursing is also a very good option. फिर आप बायोटेक्नोलॉजी का फील्ड भी चूज कर सकते हो। बायोटेक्नोलॉजी जब आप class 10th अभी पास आउट किए हो ना, जब आप क्लास 12th में जाओगे तो आपको दो चैप्टर्स यानी कि एक यूनिट पूरा बायोटेक्नोलॉजी का पढ़ने को मिलेगा। उस टाइम पर आपको क्लियर हो जाएगा कि आपको कितना इंटरेस्ट आ रहा है बायोटेक्नोलॉजी में। फिलहाल तो 10th के बाद बायोलॉजी क्यों ऑप्ट कर सकते हैं उसके मैं सारे फील्ड ऑप्शंस बता रही हूँ। Biotechnology is all about engineering with some life sciences. Engineering perspective से जब हम लाइफ साइंसेस को डील करते हैं तो हम उसे बायोटेक्नोलॉजी बोलते हैं। जैसे कि अगर आपको वैक्सीन बनानी है, जैसे अभी कोविड का एरा ख़त्म हुआ, आई आई होप कि ख़त्म हो ही गया हो। आ, इतने सारे वैक्सीन्स निकले और इतनी बार टेस्टिंग की गई, सीरम इंस्टीट्यूट में इतनी ज़्यादा मतलब कंटिन्यूसली रिसर्च चलता रहा चलता रहा, that was all in the field of biotechnology. ठीक है, अगर आप एक बायोटेक्नोलॉजिस्ट होते हो तो आपको आगे चलकर बहुत सारे अलग-अलग एस्पेक्ट में बायोटेक्नोलॉजी का रिसर्च करने को मिलेगा। आपको कुछ एनिमल, अगर आप एनिमल बायोटेक्नोलॉजी चूज करते हो या प्लांट बायोटेक्नोलॉजी चूज करते हो तो आपको अपने रिस्पेक्टिव फील्ड में अलग-अलग चीज़ों में रिसर्च करने का मौका मिलेगा। हो सकता है आप कोई ऐसा प्रोडक्ट बना दो जिसका पेटेंट आपको मिल जाए और फिर दुनिया भर में आपका नाम हो जाए हमेशा के लिए। This is a great field option और मुझे लगता है कि इस टाइम पर, इस जनरेशन में, इस एरा में बायोटेक्नोलॉजी जिस तरह से ग्रो कर रहा है ना, दैट इज अमेजिंग। अगला जो फील्ड है बच्चों वो है बायोकेमिस्ट्री का। एंड uh, मैं बता दूं आप लोगों को कि जिन बच्चों को जैसे कभी-कभी होता है ना कि मैथ्स और फिजिक्स में उतना इंटरेस्ट नहीं आता, लेकिन बायोलॉजी अच्छी लगती है एंड केमिस्ट्री भी अच्छी लगती है, मोस्टली ऑर्गेनिक वाला पार्ट, तो उन बच्चों के लिए तो it is a good news, क्योंकि बायोकेमिस्ट्री का फील्ड इज समथिंग जिसमें आप, अ, जैसे मैंने आपको फार्मेसी का बताया कि you study about various kind of medicine, अब वो मेडिसिन्स बन कैसे रही है, क्या केमिस्ट्री है उन मेडिसिन्स की, क्या कॉम्पोजिशन। आप कोई भी दवाई खरीदते हो तो उसके पीछे, कोई भी दवाई छोड़ो, कुछ भी खरीदते हो तो उसके पीछे उसका कॉम्पोजिशन लिखा हुआ होता है कि वो किन किन चीज़ों से बना हुआ है। अब जिन भी चीज़ों से वो बना हुआ है उन सारे एक एक इंडिविजुअल आइटम्स की जो कॉम्पोजिशन है उसमें क्या है, उसमें उसमें फैटी एसिड्स है, उसमें कोलेस्ट्रॉल है, उसमें मिनरल ऑयल्स हैं या वॉट एवर। आप इस बायोकेमिस्ट्री के फील्ड से आप you know जितने भी मेडिकल फील्ड्स हैं उससे भी रिलेट कर सकते हो, कॉस्मेटिक फील्ड से भी रिलेट कर सकते हो। जब आप खाना बना रहे हो तो जितने भी वेरियस कुकिंग ऑयल्स और मसाले और बहुत सारी चीज़ें यूज़ हो रही है, उन सबको बनाने के पीछे भी जिस तरह की केमिस्ट्री यूज़ की गई है जो आपके लाइफ में कहीं ना कहीं वैल्यू एडिशन का काम कर रही है, वो सारे फील्ड में, मतलब बायोकेमिस्ट्री बच्चों चूज करने के बाद ना फिर सोचना नहीं पड़ेगा कि कहाँ जाएं क्या करें। आपके पास बहत्तरों ऑप्शंस होंगे कि आप कौन सी इंडस्ट्री ज्वाइन कर सकते हो। ये बायोटेक्नोलॉजी हो गया, बायोकेमिस्ट्री हो गया, माइक्रोबायोलॉजी हो गया, ये सारे इंडस्ट्रियल ऑप्शंस हैं। जब आप इंडस्ट्रीज ज्वाइन करते हो एज एज अ पोस्ट, आप कहीं पे पोस्टेड होते हो, वहां पर आपका एक एक you know post होता है मैनेजर का या फिर एनालिसिस करने का, व्हाटएवर। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। उसके बाद आ जाता है बेसिक लाइफ साइंसेज, जिसमें हम जूलॉजी और बॉटनी की स्टडी करते हैं, जैसे कि मैंने की।
तो मेरा जो ग्रेजुएशन था वो जूलॉजी से था एंड केमिस्ट्री से, जूलॉजी एंड केमिस्ट्री दोनों से मैंने ग्रेजुएशन कर रखी है। तो जूलॉजी से जब आप आगे बढ़ोगे ना तो बीएससी करोगे, ग्रेजुएशन करोगे, फिर मास्टर्स करोगे एंड अल्टीमेटली आप रिसर्च फील्ड में चले जाओगे। और अगर आपको रिसर्च नहीं करना तो आप जूलॉजी के प्रोफेसर बन जाओगे। और मेरी तरह जैसे <laughs> मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ वैसे ही हो सकता है आप किसी कॉलेज में पोस्टेड हो जाओ और एज अ प्रोफेसर आप बच्चों को डील करो। तो ये भी बहुत ज़्यादा फैसिनेटिंग है, या तो रिसर्च एरियाज में जा सकते हैं या फिर प्रोफेसर बन सकते हैं। तो जूलॉजी एंड देन बॉटनी, जिनको भी जूलॉजी में इंटरेस्ट आता है, जिनको भी एनिमल्स के लाइफ में इंटरेस्ट आता है या फिर जिनको बॉटनी में इंटरेस्ट आता है, प्लांट के लाइफ में इंटरेस्ट आता है, they can go in their respective fields. तो ये तो आपको क्लियर हो ही गया। उसके बाद है ओ माय गॉड, मराइन बायोलॉजी के बारे में मैं कितना ज़्यादा एम्फेसिस करूं, it is it is one of the most fascinating career options in biology. जिनको भी ओशियंस के बारे में बहुत फैसिनेशंस आते हैं कि यार ये क्या है, ओशन लाइफ कैसी होती होगी, ओशन के अंदर जो जितनी भी मराइन एनिमल्स हैं या प्लांट्स हैं उनकी लाइफ कैसी होती होगी, उस ओशन के अंदर कितनी सारी यू नो जेम्स का खजाना छुपा हुआ होगा, क्या होगा उस ओशन के अंदर, सब कुछ आप मराइन बायोलॉजी या फिर ओशनोग्राफी में पढ़ोगे। उसमें प-, वो पढ़ने के बाद आपको कोस्टल एरियाज में पोस्ट किया जाएगा, जहां पर आपकी लाइफ बीचेस में एंड सीज एंड ओशियंस में बीतेगी। एंड जिस चीज़ का हम लोग वेकेशन आने का सपना देखते हैं कि यार वेकेशन आए तो गोवा चला जाए या फिर आ, किसी ऐसे बीच वाले एरियाज में चला जाए, वहाँ पर आपको आपकी पूरी लाइफ ही वेकेशन जैसी फील करेगी। तो marine biology is also one of the most fascinating career option in biology. फिर आ जाता है बच्चों फूड टेक्नोलॉजी, जिसके बारे में भी मैंने क्यू एन ए सेशन में बताया था आप लोगों को। फूड टेक्नोलॉजी बेसिकली आप जो भी खाना कंज्यूम कर रहे हो उसके पीछे उसको बनाने की क्या टेक्नोलॉजी है। अगेन इसमें बायोकेमिस्ट्री भी इंक्लूड हो जाता है, कभी-कभी बायो टेक्नोलॉजी भी यूज हो जाती है। एंड फूड टेक्नोलॉजी एक अपने आप में एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है। आप डेली लाइफ में इतने सारे जंक फूड खाते हो, यू नो कैंड जूसेस पी रहे होते हो, जो भी चीज़ें आप खा रहे हो पी रहे हो, आप रेस्टोरेंट्स जा रहे हो, आप कैफे जा रहे हो, वहाँ पर आपको जो भी चीज़ें खाने पीने की मिल रही है, कोई नया डिश आपने ट्राई किया, कैसे बना, क्या प्रोसेस है उसको बनने का, फूड फैक्ट्री देखा था डिस्कवरी चैनल या फिर किसी दूसरे ऐसी किसी चैनल पर आता था, आई थिंक डिस्कवरी चैनल पर ही आता था फूड फैक्ट्री। अब उस, उस फूड फैक्ट्री में तो बेसिकली ये दिखाते थे कि फैक्ट्री में कैसे कोई भी फूड आइटम की मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, लेकिन बेसिकली फूड टेक्नोलॉजी क्या है कि वो मैन्युफैक्चरिंग जो उस पर्टिकुलर फूड आइटम की हो रही है वो बनी कैसे, कैसे किसी ने भी सोचा कि ये वाला रेसिपी ऐसा होता होगा। ये सारा बहुत कुछ इंटरेस्टिंग है इसके अंदर भी। फिर हम बात करते हैं, ओ my God, this is this is a vast field, इसका तो मतलब कोई और छोर ही नहीं है। जेनेटिक्स, मैं जब, मेरा जब ग्रेजुएशन हो गया था ना, तो मुझे तीन चार मैंने ऐसे ऑप्शंस रखे थे कि मैं तीन चार फील्ड ऐसा चूज करूंगी जिसमें मुझे मास्टर्स करना है। एक तो था बायोटेक्नोलॉजी और एक था microbiology, genetics and environmental science. चार फील्ड ऑप्शंस मैंने रखे थे एंड टचवुड मेरा सारे ही फील्ड में एंट्रेंस क्लियर हो गया था अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ एंड कॉलेजेस में। बट जो सबसे अच्छी रैंक आई थी मेरी वो रैंक थी इन्वायरमेंटल साइंसेस के लिए। तो मुझे लगा कि maybe I am more deserving for environmental science than any other course, तो इसीलिए मैंने वो वाला ऑप्शन चूज किया था। But genetics, let me tell you, आपने अभी क्लास टेंथ में सिर्फ और सिर्फ मेंडल की जेनेटिक्स पढ़ी है, आपको कोई आइडिया नहीं है कि जेनेटिक्स कितनी इंटरेस्टिंग हो सकती है और इसमें कितने रिसर्च ऑप्शंस आपको मिल सकते हैं। आपको फॉरेन के इंस्टीट्यूट्स में जाने का मौका मिल सकता है, आपको बड़े-बड़े साइंटिस्ट के साथ काम करने का मौका मिल सकता है। This is a great career option बच्चों। अगर आपका अभी आ, सारे जो वो test cross, back cross, F one generation, F two generation, mono hybrid cross, di hybrid cross, ये सब अच्छे से हो जाता है ना, then give it a chance. Biology opt करके जेनेटिक्स के फील्ड में जाकर देखो, your life will get changed. अगला आ जाता है बच्चों फॉरेंसिक्स। ओके, फॉरेंसिक साइंस में भी मुझे बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था। मेरा इसका एंट्रेंस एग्जाम छूट गया था फॉर सम रीज़न, क्योंकि उस टाइम पे कोविड का टाइम चल रहा था, तो I couldn't reach to the place जहाँ पर वो एंट्रेंस एग्जाम था। बट फॉरेंसिक्स भी आपको बहुत ज़्यादा ना एक वो investigator plus doctor plus police, इन सब का एक कंबाइंड फील देगा आपको खुद में, क्योंकि ये एक ऐसा फील्ड है बच्चों जिसमें आपने क्राइम पेट्रोल देखा होगा, आपने सीआईडी देखा होगा, सालुम के सालुम के नाम पर ना उनकी तरह नहीं बनना बिल्कुल भी, कुछ भी टेस्ट करके इसमें काम नहीं होता है, बहुत ही प्रिसाइजली, बहुत ही टेक्निक के साथ इसमें काम किया जाता है। आपको ये ये फील्ड ऑप्ट करने के बाद आपको बहुत अलग अलग तरह की साइकोलॉजी पढ़ने का मौका मिलेगा, आप लोगों के माइंड रीड्स कर पाओगे। आप किसी क्राइम सीन में जाओगे तो आपको उस जगह के एनवायरनमेंट को देखकर ही समझ में आ जाएगा, आप सब कुछ विजुअलाइज कर पाओगे कि यहाँ पर क्या क्या कैसे कैसे हुआ था, प्लस आपको कहाँ से सैंपल्स लेने हैं, आपको उस सैंपल को किस तरह से इंटरप्रेट करना है, कैसे प्रूफ्स निकालने हैं। मुझे लगता है कि इससे इंटरेस्टिंग और इससे फैसिनेटिंग कुछ नहीं हो सकता। गिव इट अ ट्राई। अगर बायोलॉजी ऑप्ट करोगे तो फॉरेंसिक्स जरूर ट्राई करना। उसके बाद है एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर का भी फील्ड आजकल बहुत ज़्यादा तरक्की कर रहा है, क्योंकि हमारे गवर्नमेंट ने भी एग्रीकल्चर फील्ड को बहुत ज़्यादा सीरियसली लेना शुरू कर दिया है because of high demand and low productivity. इस वजह से एग्रीकल्चरिस्ट जितने भी हो रहे हैं ना, उनको बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स दिए जा रहे हैं, स्कॉलरशिप्स बहुत ज़्यादा प्रोवाइड किए जा रहे हैं, प्लस उनकी पोस्टिंग भी अच्छी खासी हो रही है। हाई सैलरी जॉब है बच्चों इस एग्रीकल्चर फील्ड के अंदर। फिर आ जाता है माइक्रोबायोलॉजी, जिसमें आपको सिर्फ और सिर्फ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के बारे में पढ़ना होगा, बैक्टीरियाज, वायरसेस, फंजाइज एंड एंड जितने भी अलग-अलग तरह के माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनके बारे में आप स्टडी करोगे, वो किस तरह के डिजीज कॉज कर सकते हैं या फिर उनसे आपको क्या बेनिफिट मिल सकता है। ये, ये थोड़ा बहुत बायोटेक्नोलॉजी से रिलेट करता है। इसके अंदर भी एक बायोटेक्नोलॉजी का थोड़ा सा पोर्शन है, बायोटेक्नोलॉजी के अंदर माइक्रोबायोलॉजी का थोड़ा सा पोर्शन है। इनफैक्ट मैंने आपको जो चार फील्ड्स बताए ना, वो सब आपस में थोड़ा बहुत रिलेटेड है। तो microbiology is also a great option. इसमें आपको इंडस्ट्रियल एप्लीकेशंस देखने को मिलेंगे, आप इंडस्ट्रीज में पोस्टेड किए जाओगे एंड वहां पर आप अलग-अलग तरह के माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की रिसर्च करके उससे कुछ प्रोडक्ट बना सकते हो या फिर अपना खुद का एक पेटेंट बना सकते हो, ठीक है। उसके बाद आ जाता है न्यूट्रिशन एंड डाइटिक्स। बहुत ज़्यादा अर्बन एरियाज में इनकी डिमांड है। आजकल लोग जंक खा खा कर और वर्क फ्रॉम होम कर कर के इतना ज़्यादा you know अपना अपने आप को फैला चुके हैं ना, इतने अनहेल्दी हो चुके हैं। अनहेल्दी लाइफस्टाइल को ठीक करने के लिए बहुत सारे लोग न्यूट्रिशनिस्ट के पास जाते हैं, डाइटिक्स के पास जाते हैं और कहते हैं कि मुझे एक ऐसा डाइट प्लान बता दो जिससे मेरा वेट कंट्रोल रहे या मेरा, मेरा डायबिटीज़ कंट्रोल हो जाए या फिर अलग-अलग तरह की बीमारियों को कंट्रोल करने के लिए लोग दवाइयों से ज़्यादा आजकल अपने लाइफस्टाइल को इम्प्रूव करने के बारे में सोचते हैं। तो न्यूट्रिशन एंड डाइटेटिक्स भी बहुत एक अच्छा फील्ड हो सकता है। जिस टाइम पर आप उस, उस फील्ड तक पहुंचोगे ना, जितने भी साल अभी हैं आपको इलेवन ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन और मास्टर्स करने में, तब तक इस वाले फील्ड में बहुत अच्छा खासा एक्सपोनेंशियल ग्रोथ आ जाएगा और उसमें भी काफ़ी हाई सैलरी मिलती है। चलो बच्चों, तो ये हो गया हमारे वेरियस फील्ड ऑप्शंस। अगर आप बायोलॉजी चूज करते हो तो अपने फील्ड के बारे में, अपने फ्यूचर के बारे में अच्छे से सोच समझ कर अपना करियर चूज करना। चूज योर फील्ड वाइसली। और अभी भी अगर कंफ्यूज हो अपने कोर्सेज को लेकर या किसी भी चीज़ को लेकर, तो अभी भी हमारे पास ये ऑफर वैलिड है, होली ऑफर है हमारा science and fun का। सारे ही कोर्सेज में, चाहे आप महापैक लेते हो या फिर सिंगल कोर्स लेते हो, it will be available for you सिंगल कोर्स 1499 में और महापैक 1999 में। तो होली को ऑफर का लाभ उठाइए और अपने फील्ड को एक नई दिशा दो, एक अच्छा डायरेक्शन दो और अपना करियर सेट कर लो। Thank you so much. मिलते हैं हम लोग किसी और सेशन में, तब तक के लिए take care and bye bye.